Hello everyone, welcome back to my channel Excellent Coaching. हम MPC005 research methods पढ़ रहे हैं IGNOU की बुक से और हमने इसका BLOCK 1 जो है वो स्टार्ट किया हुआ है। लास्ट वीडियो में हमने यूनिट 2 शुरू किया था जिसमें हमने रिलायबिलिटी डिस्कस करी थी। And today we are starting with validity. Validity start करेंगे। रिलायबिलिटी आई होप आपको सबको समझ में आ गई हो कि एक टेस्ट में रिलायबिलिटी और VALIDITY दोनों ही होना कितना ज़रूरी होता है। लास्ट टाइम हमने ये देखा था कि रिलायबिलिटी क्या होती है और कितने टाइप्स के हम रिलायबिलिटी एस्टैब्लिश कर सकते हैं। And today we will see कि VALIDITY क्या चीज़ होती है और उसमें भी कितने डिफरेंट टाइप्स हैं। ठीक है, तो VALIDITY क्या होती है? It is basically, it refers to the degree to which a test measures what it claims to measure. मतलब कि आप कोई पर्टिकुलर टेस्ट यूज़ कर रहे हो जिस चीज़ को मेजर करने के लिए, वो टेस्ट उसी चीज़ को मेजर करने के लिए बना हो, कोई गलत इंस्ट्रूमेंट या कोई गलत टूल ना यूज़ कर रहे हो। जैसे सपोज़ हम बात करते हैं कि अगर हमने अपना वेट चेक करना है तो हम वेइंग मशीन पे ही चेक करें, ऐसा ना हो कि हम कोई और मशीन लेके आए और उसमें हम अपना वेट देख रहे हैं जिसमें वो कुछ और दिखा रहा है, तो वो वैलिड नहीं माना जाएगा। तो जो इंस्ट्रूमेंट जिस चीज़ को टेस्ट करने के लिए बना है, that instrument has to be used. अब अगर हम टेस्ट की बात करें तो टेस्ट में जो साइकोलॉजिकल टेस्ट जिस पर्टिकुलर कंस्ट्रक्ट को या मेंटल असेसमेंट के लिए बना है वो उसी के लिए यूज़ हो रहा है और उसमें उसी तरह के आइटम्स भी हैं। अब जहाँ पे ये वर्ड आइटम आता है आपको याद रखना है कि it is talking about the number of questions जो उसमें है, या फिर उसमें कोई परफॉर्मेंस करने के लिए कोई पर्टिकुलर इंस्ट्रक्शंस दी हुई है, या जो भी उस टेस्ट में लिखा हुआ है उसको हम रेफ़र करेंगे कि आइटम्स क्या दी हुई हैं उसमें। तो जो टेस्ट में आइटम्स हैं that should relate to whatever that test has been made to measure. तो तभी टेस्ट वैलिड माना जाएगा जब वो वही मेजर करेगा जिस चीज़ के लिए वो बना है या वो क्लेम कर रहा है कि वो उस चीज़ को ही मेजर करेगा। अब साइकोलॉजिकल टेस्ट कैसे होते हैं? जैसे कोई एग्रेशन को मेजर करने के लिए बना होता है, कोई हमारे मूड स्विंग्स को मेजर करने के लिए बना होता है, कोई मेंटल एबनॉर्मेलिटी को मेजर करने के लिए बना होता है। तो कई सारे असेसमेंट हम करते हैं Psychology में और उसमें हमें कई सारे टेस्ट यूज़ करने पड़ते हैं, तो उनका वैलिड होना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज़ रिजल्ट बहुत ख़राब आ सकते हैं। तो यही चीज़ यहाँ बोली हुई है कि एक टेस्ट का बहुत ज़रूरी है कि वो वैलिड हो और उसका प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन और इंटरप्रिटेशन होना बहुत ज़रूरी है। एक तो ठीक से एडमिनिस्टर करा गया हो टेस्ट को और उसका इंटरप्रिटेशन बहुत ठीक से हुआ हो, अदरवाइज़ वो बहुत ही ज़्यादा रिजल्ट्स जो है वो किसी के लिए बहुत ज़्यादा डेंजरस भी हो सकते हैं। तो that is why validity is very very important in a particular psychological test. और जो हम रिसर्च करते हैं उसमें भी हम कई सारे ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ करते हैं, टूल्स यूज़ करते हैं, जिसमें हम साइकोलॉजिकल टेस्ट हो गया या कोई और चीज़ हो गई जिसका यूज़ करके डेटा कलेक्ट करते हैं, तो वो वैलिड होने बहुत ज़रूरी है। ठीक है, अब यहाँ पे कुछ डेफिनेशंस है जिनको आप लर्न कर सकते हो। अगर आप VALIDITY के बारे में आंसर में लिखते हो तो आप इन डेफिनेशंस के साथ उसको सपोर्ट कर सकते हो अपने आंसर्स को। तो दो तीन यहाँ पे डेफिनेशंस है, ज़्यादा लंबी नहीं है, आप थोड़ा बहुत याद करना चाहो तो। जैसे एनास्टेसी की है, the validity of a test concerns what the test measures and how well it does. कि VALIDITY एक टेस्ट का मतलब है कि वो क्या मेजर कर रहा है, वो कितने अच्छे से मेजर कर रहा है, उसको VALIDITY कहते हैं। तो ये सारी डेफिनेशंस आप ले सकते हो। अब हम जाएंगे टाइप्स ऑफ VALIDITY पे, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग भी होता है कई बारी, और कई सारी जगह पे आपको इसका प्रॉपर कहीं पे भी कंटेंट नहीं मिल पाता कि एक्चुअली ये अलग-अलग टाइप की VALIDITY है क्या। तो हाँ, यहाँ पे जो इन्होंने दे रखी है छः टाइप्स की VALIDITY है, कंटेंट VALIDITY है, क्राइटेरियन है। अब क्राइटेरियन के अंदर ही कॉन्करेंट और प्रिडिक्टिव दोनों आ जाती हैं। फिर उसके बाद कंस्ट्रक्ट VALIDITY आती है और इसी के अंदर कन्वर्जेंट और डाइवर्जेंट यानी कि डिस्क्रिमिनेट, जिसको डाइवर्जेंट भी बोलते हैं, ये इसी के अंदर आती है कंस्ट्रक्ट के अंदर। और लास्ट में फेस VALIDITY है। ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ वैलिडिटीज़ हैं। तो हम स्टार्ट करेंगे पहले कि कंटेंट VALIDITY क्या होती है। तो कंटेंट VALIDITY का मतलब ये होता है कि कोई भी ऐसे, अ, आइटम्स हैं आपके टेस्ट में जो पर्टिकुलरली उसी चीज़ को मेजर कर रहे हैं जिस चीज़ के लिए वो टेस्ट बना हुआ है। अब यहाँ पे ये कह रहे हैं कि it should sample range of behaviour that is represented by the theoretical concept. मतलब ये VALIDITY ये बोल रही है कि आपके टेस्ट का जो कंटेंट है, आपका जो टेस्ट है, साइकोलॉजिकल टेस्ट है या कोई टूल है जिससे आप डेटा कलेक्ट करते हो, वो पर्टिकुलर टूल में जो आइटम्स हैं उसका जो कंटेंट है वो इतना वैलिड होना चाहिए कि वो उस बिहेवियर के रेंज को पूरा कवर कर रहा है। पूरा रेंज को, रेंज का मतलब है कि जैसे उस बिहेवियर के अलग-अलग अगर डायमेंशंस है तो वो उन सारे डायमेंशंस को कवर कर रही है वो आइटम्स। इसको सिंपल तरीके से अगर मैं समझाऊं कि अगर आप किसी की मैथमेटिक्स चेक करना चाहते हो बच्चे की, तब आप उसको किस तरह के सम्स देते हो। सपोज़ आपने किसी बच्चे की मैथ्स का लेवल चेक करना है तो आप उसको एडिशन के सम देते हो, एडिशन मतलब ऐड करना, फिर आप उसको सब्सट्रैक्शन के सम देते हो, फिर आप उसको मल्टीप्लिकेशन के सम देते हो, फिर आप उसको डिवीजन के सम देते हो। जब वो बच्चा ये चारों चीज़ें कर लेता है या डिफरेंट टाइप्स के सम्स कर लेता है, तब हम ये कह सकते हैं कि हाँ इसका मैथ का लेवल वन या लेवल टू जो भी है वो इतना है। लेकिन अगर मैं कहूँ कि मेरे टेस्ट में सिर्फ एडिशन और सब्सट्रैक्शन ही है, उसमें मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन तो है ही नहीं, तो इसका मतलब मेरे टेस्ट में कंटेंट VALIDITY नहीं है, क्योंकि मेरे टेस्ट में पूरा कंटेंट ही कवर नहीं हो रहा, मतलब पूरा रेंज कवर ही नहीं किया, करा मैंने जो उस बिहेवियर को टेस्ट कर सकता है। तो एक्चुअली में उसमें आइटम्स पूरे क-, होने चाहिए जो उस बिहेवियर के सारे एस्पेक्ट्स को कवर करे, ठीक है। तो इसको Non statistical type of validity बोलते हैं। और इसमें कह रहे हैं it includes the sample representative of the behaviour that is intended to be measure. मतलब जो उसमें आइटम्स हैं वो उस चीज़ को मेजर करने के लिए हो, जिस चीज़ को मेजर करने के लिए बने हैं उसको रिप्रे-, उसके रिप्रेजेंटेटिव होने चाहिए वो आइटम्स। तो मेरे टेस्ट में अगर मैं मैथ का टेस्ट ले रही हूँ तो मेरे मैथ को टेस्ट करने के लिए उसमें सब्सट्रैक्शन, एडिशन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन हर तरह के क्वेश्चंस होने चाहिए जिससे मैं एक बच्चे का मैथ का, अ, टेस्ट ले सकूँ। ऐसे ही अगर मैं लैंग्वेज का ले रही हूँ तो उसमें स्पीकिंग, लिसनिंग, रीडिंग, राइटिंग चारों एस्पेक्ट्स कवर होने चाहिए। एक भी छोड़ दिया तो कंटेंट VALIDITY नहीं मानी जाएगी। तो इसी तरीके से अब जैसे यहाँ स्पेलिंग का एग्जाम्पल इन्होंने दिया है कि अगर हम किसी बच्चे की स्पेलिंग चेक कर रहे हैं तो उस ग्रेड के, अ, बच्चे को कितनी स्पेलिंग आनी चाहिए, कितने तरह की आनी चाहिए, हर तरीके के आइटम्स होने चाहिए टेस्ट में, तभी वो कंटेंट VALIDITY होगी उसके अंदर। तो इसको कंटेंट VALIDITY बोलते हैं। तो I hope this is clear. आप इसकी वर्डिंग्स पे ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना क्योंकि, अ, इसमें कुछ ऐसी वर्डिंग्स या ऐसे तरह की, अ, लाइंस लिखी होती हैं जिससे कई बार पढ़ के कंफ्यूजन हो जाती है कि उसका मतलब वो क्या कहना चाह रहा है। पर सिंपली इसका मतलब यही है कि इसके अंदर wide range of the, uh, aspect of the behaviour cover होना चाहिए, ठीक है। और अगर आप इसको और सिंपल तरीके से लिखना चाहो तो आप इसको ऐसे लिख सकते हो कि items cover the entire range, मतलब जो इसमें आइटम्स हैं वो सारी रेंज कवर करे। तो ये यहाँ पे ये जो चीज़ दिखी है ये चीज़ आप लिख सकते हो इसके, अ, डिस्क्रिप्शन में। तो दिस इज़ कंटेंट VALIDITY. अगला आता है criterion related VALIDITY. Criterion related VALIDITY में लिखा हुआ है it should relate closely to other measure of the same theoretical concept. अब यहाँ पे ये कह रहे हैं कि अगर कोई ऐसा टेस्ट है जो आपको टेस्ट करके ये दिखाता है कि उस पर्टिकुलर मेजर का करंट और फ्यूचर जो है वो दोनों चीज़ें रिलेट हो पा रही हैं, ठीक है। मान लो यहाँ पे ये टेस्ट की बात कर रहे हैं जिसको वो किसी और टेस्ट से अगर रिलेट करते हैं। मैं आपको कोई एक एग्जांपल देके यहाँ पे बताती हूँ। सपोज क्राइटेरियन VALIDITY में ये कह रहे हैं कि ये ऐसी एबिलिटीज़ रिफ्लेक्ट करे, एबिलिटीज़ जो रिफ्लेक्ट करे वो फॉर फ्यूचर पर्पस और उसका करंट लेवल दोनों से ही कोरिलेट कर रहा है, इस तरह का टेस्ट है। अब इसका एक एग्जांपल है, जैसे आप स्कूल में जो एग्ज़ाम देते हो, आपका जो स्कूल में एग्ज़ाम होता है, स्कूल एग्ज़ाम, वो आपका, आपका जो एनुअल एग्ज़ाम होता है, जैसे कोई क्लास का एंड में जो एग्ज़ाम होता है, क्लास टेंथ का, नाइन्थ का, 11TH का, कोई भी एनुअल एग्ज़ाम, उस एग्ज़ाम से हम क्या मानते हैं कि जो बच्चा इस एग्ज़ाम में अच्छा करेगा एक्चुअली में मतलब उसकी इंटेलिजेंस लेवल हाई है, ठीक है।
तो अगर ये चीज़ सच में होता है कि अच्छे नंबर वाले बच्चे का एक्चुअली में इंटेलिजेंस लेवल हाई है, तो उसको हम क्राइटेरियन VALIDITY मानते हैं, क्योंकि वो एक क्राइटेरिया प्रूफ कर रहा है कि ये वाला टेस्ट क्या क्राइटेरिया प्रूफ कर रहा है कि इस टेस्ट में जो बच्चा नंबर ज़्यादा लाएगा उसका इंटेलिजेंस लेवल हाई है। उसको हम क्राइटेरियन बोलते हैं कि हम कोई एक पर्टिकुलर कॉन्स्ट्रक्ट जो ऑलरेडी है उसको हम प्रूफ कर रहे हैं, उस क्राइटेरिया को हम अपने टेस्ट से प्रूफ कर रहे हैं, उसको क्राइटेरियन रिलेटेड VALIDITY बोलते हैं। अब इसके दो टाइप्स इसलिए हैं क्योंकि कुछ चीज़ें तो प्रेजेंट का करती हैं, कुछ ऐसे टेस्ट होते हैं जो फ्यूचर का करते हैं। जो मैंने अभी आपको स्कूल एग्ज़ाम का बताया, ये आपका प्रेजेंट यानी कि कॉन्करेंट VALIDITY देखता है। कॉन्करेंट का मतलब साथ के साथ आपने पूरे साल पढ़ाई की, आपका टेस्ट लिया, आपका टेस्ट लेके वो साथ के साथ रिजल्ट जब आता है तो ये बता देता है कि हाँ ये बच्चा अब इतना इंटेलिजेंट हो चुका है एकेडमिकली कि अब ये इस लेवल से दूसरे लेवल पे जा सकता है, तो वो कॉन्करेंट VALIDITY है। तो अगर मान लो सपोज जो बच्चे अपने एनुअल एग्जाम में टॉप करते हैं, अगर उसी टाइम उनका इंटेलिजेंस टेस्ट भी लिया जाए, कोई और इंटेलिजेंस टेस्ट यूज़ करके उसी का इंटेलिजेंस टेस्ट भी लिया जाए और दोनों के स्कोर आपस में को रिलेट कर जाए, तो इसका मतलब आपका जो स्कूल का एग्ज़ाम का टेस्ट था उसके अंदर बहुत ज़्यादा कॉन्करेंट VALIDITY थी कि उसने एक्चुअली में ये प्रूव करा कि ये वही बच्चे अच्छा कर सकते हैं जो एक्चुअली में इंटेलिजेंट है। तो जब हम ऐसे किसी क्राइटेरिया को प्रूव कर देते हैं अपने टेस्ट से और उसको हम कंपेयर करते हैं किसी और टेस्ट से और दोनों रिलेटेड आते हैं रिजल्ट, तो उसको कॉन्करेंट VALIDITY बोलते हैं। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि it is found when criteria measures are achieve at the same time as the test score. Same time पे, कॉन्करेंट मतलब प्रेजेंट की बात कर रहा है कि स्कूल का एग्जाम लिया, जो रिजल्ट आया ये माना कि अच्छा जो अच्छे बच्चे हैं उनका इंटेलिजेंस लेवल हाई है, अगर आप उसको प्रूव करना चाहते हो तो आप उनका इंटेलिजेंस टेस्ट भी ले लो उसी टाइम पे, दोनों के रिजल्ट सिमिलर आएंगे तो आपके टेस्ट में कॉन्करेंट VALIDITY है। तो ऐसे ही ये बोल रहे हैं जैसे किसी का एंग्जाइटी अगर हम मेजर कर रहे हैं किसी टेस्ट से और उसमें जो उसका आ रहा है एंग्जाइटी हाई आ रहा है और एक्चुअली में आपको दिख भी रहा है कि वो बच वो जो है सामने वो एक्चुअली में बहुत एंशियस हो रखा है वो पर्सन, तो वो दोनों चीज़ें आपकी दिख रही हैं कि साथ के साथ, तो वो कॉन्करेंट VALIDITY हो गई। तो कौन सा क्राइटेरिया आपने प्रूव कर दिया कि एंग्जाइटी हो रखी है उसको, ये हो गया कॉन्करेंट। अब प्रिडिक्टिव में क्या होता है? प्रिडिक्टिव में होता है जब हम फ्यूचर की कोई क्राइटेरिया को हम वैलिडेट करते हैं, जैसे आपके एंट्रेंस एग्जाम होते हैं। एंट्रेंस एग्जाम क्यों लेते हैं स्कूल कॉलेजेस में? ये सोच के लेते हैं कि जो एंट्रेंस एग्जाम में अच्छा करेगा वो आगे जाके हमारे कॉलेज का रिजल्ट या स्कूल का रिजल्ट भी बहुत अच्छा लेके आएगा, वो बच्चा आगे बहुत अच्छा सक्सेसफुल और टॉप करेगा या अच्छे रेंज में जाएगा। यानी कि वो प्रेजेंट का टेस्ट ले रहे हैं फ्यूचर को जज करने के लिए, प्रिडिक्ट करने के लिए। तो अगर ऐसा सच में हो जाता है कि आपका जो एंट्रेंस टेस्ट है या जो आपका एप्टीट्यूड टेस्ट है उसमें आपके जो भी रिजल्ट आ रहा है वो रिज़ल्ट आपके जो फाइनल एग्ज़ाम के रिज़ल्ट होंगे या फ्यूचर के जो रिज़ल्ट होंगे उससे अगर मैच हो जाएगा, मैच होने का मतलब को रिलेट है या सिमिलर अगर स्कोर होते हैं, तो इसका मतलब आपके जो टेस्ट था, आपने जो लिया था एंट्रेंस के टाइम पे या एप्टीट्यूड टेस्ट था, उससे आपके उस, उस टेस्ट के अंदर आपकी प्रिडिक्टिव VALIDITY थी, उसने प्रिडिक्ट वो कर पाया, वो टेस्ट प्रिडिक्ट कर पाया कि आप आगे भी अच्छा करोगे। तभी तो वो उन्हीं बच्चों को एंट्रेंस एग्जाम में लेते हैं, अपने स्कूल में एडमिशन देते हैं जो उनके एग्ज़ाम में अच्छा कर लेते हैं। क्यों? क्योंकि ऐसा मानते हैं कि उनके टेस्ट में इतनी प्रिडिक्टिव VALIDITY है कि जो उसमें अच्छा करेंगे वही आगे भी अच्छा कर पाएंगे। तो ये क्राइटेरिया प्रूफ कर रहा है कि आपका टेस्ट जो है वो उस क्राइटेरिया को प्रूफ करने के लिए बना है। अब ये फ्यूचर में करेगा इसलिए ये प्रिडिक्टिव VALIDITY हो गई, और ऊपर जो हमने पढ़ा वो करंट में करेगा तो वो कॉन्करेंट VALIDITY हो गई। लेकिन दोनों ही किसी क्राइटेरिया को प्रूव कर रहे हैं इसलिए उनको क्राइटेरियन VALIDITY बोला जाता है। तो ऐसी VALIDITY आपके टेस्ट में होगी तो उसको क्राइटेरियन VALIDITY बोलेंगे। फिर आता है नेक्स्ट कंस्ट्रक्ट VALIDITY. तो I hope this is clear to you. अब हम आगे चलते हैं कंस्ट्रक्ट VALIDITY पे। अब यहाँ पे सबसे पहली चीज़ ये है कि आपको ये समझना है कि कंस्ट्रक्ट क्या होता है। कंस्ट्रक्ट का मतलब होता है कोई ऐसा पर्टिकुलर हमारा मेंटल एस्पेक्ट हो सकता है जो एक दूसरे से रिलेटेड हो। जैसे मान लो एनर्जेटिक होना और साथ और या फिर अग्रेसिव होना। अब इसमें कंफ्यूजन हो जाती है, कोई बहुत एग्रेसिव होता है तो हम आ, बोलते हैं कि वो बहुत एनर्जेटिक भी हो सकता है, या कोई बहुत एनर्जेटिक है वो बहुत ज़्यादा इधर उधर भाग रहा है, बहुत एनर्जेटिक है तो हम उसको एग्रेशन भी मान सकते हैं। तो कई बार ऐसे कुछ कॉन्स्ट्रक्ट होते हैं, उनको हम कॉन्स्ट्रक्ट कहते हैं, जिनमें चीज़ें सिमिलर सी होती हैं, इंटर रिलेटेड। अब ऐसे ही बहुत ज़्यादा केस आता है जब हम इंट्रोवर्ट और शाई की बात करते हैं, उसमें बहुत कन्फ्यूजन होता है। कुछ लोग कहते हैं कि जो इंट्रोवर्ट होते हैं वो शाई भी होंगे, या जो शाई है वो इंट्रोवर्ट भी होंगे। वो कॉन्स्ट्रक्ट होता है जहाँ पे वेरिएबल्स इंटर रिलेटेड हो सकते हैं। वहाँ पे प्रॉब्लम ये आती है कि अगर आपने सिर्फ इंट्रोवर्जन देखना है तो आप उसमें ये ऐसी चीज़ें ना इंक्लूड करो कि जो शाइनेस को मेजर कर रही हैं, क्योंकि फिर हम दोनों में डिस्क्रिमिनेट कैसे करेंगे कि शाइनेस हमने मेजर करी है या इंट्रोवर्जन मेजर करा है, क्योंकि दोनों बहुत अलग चीज़ें हैं। ठीक है, इंट्रोवर्जन कुछ और होता है, शाइनेस कुछ और होता है, लेकिन फिर भी वो ओवरलैप करती हैं चीज़ें। ऐसे ही कोई बहुत एक्सट्रोवर्ट है या फिर कोई बहुत ज़्यादा एग्रेसिव है या वायलेंट है, एनर्जेटिक है, उन चीज़ों को भी ओवरलैप कर देते हैं लोग। तो ऐसे जो ओवरलैपिंग या इंटर रिलेटेड वेरिएबल्स होते हैं उनको बोलते हैं कंस्ट्रक्ट। ओके, तो कंस्ट्रक्ट VALIDITY में क्या होता है, ये कह रहे हैं कि measures the construct they are design to measure.
तो आपके टेस्ट में अगर कंस्ट्रक्ट VALIDITY तभी होगी जब आपका टेस्ट उसी पर्टिकुलर कंस्ट्रक्ट को मेजर कर रहा है जिसके लिए बनाया गया है, उसमें चीज़ें मिक्सअप नहीं हो रही हैं। मिक्सअप मतलब ऐसा नहीं हो रहा है कि आपने शाइनेस का बनाया तो इंट्रोवर्ट, इंट्रोवर्जन के क्वेश्चंस भी उसमें आ रहे हैं, या आपने किसी का अग्रेशन लेवल चेक करने के लिए बनाया था टेस्ट, लेकिन उसमें आपने उसके दूसरे टाइप के क्वेश्चन भी डाल दिए जिसमें उसका एनर्जी लेवल या उसका एक्स्ट्रावर्जन भी इंक्लूड हो रहा है। तो कंस्ट्रक्ट VALIDITY तभी होगी जब उसी पर्टिकुलर कंस्ट्रक्ट को मेजर करेगा जिसके लिए वो बना है, ठीक है। तो the test should actually measure whatever theoretical construct it is supposedly, supposedly test and not something else. जैसे लीडरशिप एबिलिटी एंड एक्स्ट्रावर्जन, देखो ये भी दो चीज़ें हैं कि ज़्यादातर बोला जाता है कि जो एक्सट्रोवर्ट होते हैं वही लीडर, अच्छे लीडर बन सकते हैं। ये दोनों मिक्सअप कर दिए जाते हैं कि इंट्रोवर्ट जो होगा वो तो लीड कर ही नहीं सकता, तो ऐसा ज़रूरी थोड़ी है। तो कई बारी ऐसे टेस्ट में ना कन्फ्यूजन हो जाती है कि हम किसी की लीडरशिप एबिलिटी टेस्ट करते करते बीच में ऐसे क्वेश्चंस डाल देते हैं जो उसका एक्सट्रोवर्जन टेस्ट कर रहा है। वो चीज़ नहीं होनी चाहिए, वो जिस चीज़ के लिए बना है उसी चीज़ को मेजर करे। A test that construct validity should measure what is intent to measure, वही चीज़ वो दोबारा बोल रहे हैं। जैसे अगर म्यूजिकल एप्टीट्यूड का टेस्ट है तो उसमें रीडिंग एबिलिटी नहीं हमने चेक करनी है, वो कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए कि आप म्यूजिकल एप्टीट्यूड चेक कर रहे हो बीच में आपने रीडिंग के क्वेश्चंस दे दिए। ऐसे ही फ्यूचर रिजल्ट्स को भी प्रिडिक्ट करने में हेल्प कर सकता है। जैसे किसी का म्यूजिकल एबिलिटी का टेस्ट आप लेते हो तो उससे उसको आगे जाके म्यूजिक के लेसन्स दोगे तो वो आगे उसमें परफॉर्म अच्छा करेगा, इस टाइप से प्रिडिक्ट भी कर सकते हैं। तो इसमें भी अब दो टाइप है, कन्वर्जेंट है और डाइवर्जेंट है। कन्वर्जेंट और इसको डाइवर्जेंट भी बोलते हैं, इसलिए मैं बार बार डाइवर्जेंट बोल रही हूँ। डिस्क्रिमिनेंट भी बोलते हैं और डाइवर्जेंट भी बोलते हैं, ठीक है। तो कन्वर्जेंट हो गया कि measurements that should be related, अगर वो उनको मेजर करे जो मेजरमेंट्स आपस में रिलेटेड हैं। अब जैसे इसके एग्जांपल है, एग्रेशन का क्वेश्चनेयर है, different methods of measuring the same, इसके आगे आप लिख लीजिए different methods of measuring the same construct, ठीक है। अब कैसे माना जाएगा कि आपके टेस्ट में कन्वर्जेंट VALIDITY है, इसका मैं एक एग्जांपल देती हूँ आपको। जैसे सपोज आपने किसी का एग्रेशन मेजर करना है अपने टेस्ट से, आपने उन बच्चों का टेस्ट लिया, उनमें उनका एग्रेशन का स्कोर बहुत हाई आया, आपको लगा कि मुझे इसका कन्वर्जेंट VALIDITY चेक करना चाहिए। आप एक्चुअली में वो बच्चे जब प्लेग्राउंड में खेल रहे थे, आप चुपचाप बैठ के वहाँ देखने लग गए, उनको ऑब्जर्व करने लगे। आपने देखा कि ऑब्जर्वेशन से कि एक्चुअली में बच्चे हैं एग्रेसिव, वो वहाँ जाके भी एग्रेशन दिखा रहे हैं। मतलब आपके टेस्ट में और आपकी ऑब्जर्वेशन में दोनों चीज़ें मैच हो रही थी, इसका मतलब दोनों चीज़ें जो हैं उनमें कन्वर्जेंट VALIDITY है। मतलब आपने दो तरीके यूज़ किया, आपने टेस्ट का यूज़ किया, आपने ऑब्जर्वेशन का यूज़ किया, दोनों ही तरीके से आपने ये देखा जो आपने कंस्ट्रक्ट मेजर किया था उसके स्कोर कोरिलेटेड आ रहे थे।
ठीक है। तो extent to which measure is correlated with other measure, एक तरीके से मेजर किया फिर दूसरे तरीके से मेजर किया, दोनों के स्कोर कोरिलेटेड आ रहे हैं, मतलब कन्वर्जेंट VALIDITY है, दोनों कन्वर्ज कर रहे हैं, मतलब दोनों एक दूसरे से रिलेटेड स्कोर दे रहे हैं। तो आपने ये प्रूव कर लिया देख के कि भाई जो हमारे टेस्ट में रिजल्ट आ रहा है वही एक्चुअली में बच्चे शो भी कर रहे हैं। लेकिन ऐसा ना हो कि आपके टेस्ट में तो वो बहुत एग्रेसिव आ रहे हैं, लेकिन आपने जाके देखा कि वो एग्रेसिव नहीं है लेकिन वो बहुत एनर्जेटिक है, उनमें एनर्जी बहुत है, तो वो कन्फ्यूजन नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो हम कन्वर्जेंट VALIDITY ऐसे टेस्ट कर सकते हैं कि हम सेम कंस्ट्रक्ट को दो अलग-अलग तरीके से मेजर करें और दोनों का आपस में हम कोरिलेशन देख सकते हैं, ठीक है। अब ऐसे ही डाइवर्जेंट VALIDITY में आप क्या लिख सकते हैं, that same methods of measuring different concept construct, same methods of measuring different constructs. ये उल्टा हो गया, यहाँ पे हम दो मेथड से सेम कंस्ट्रक्ट मेजर कर रहे थे, यहाँ हम सेम मेथड से डिफरेंट कंस्ट्रक्ट मेजर कर रहे हैं, ये देखने के लिए कि दोनों के स्कोर अलग आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, ठीक है। जैसे measurement that should not be related, जैसे एनर्जी लेवल और एग्रेसिव का। अब हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे, हमने एक तो बच्चे का एनर्जी लेवल का टेस्ट लिया और दूसरा फिर हमने एग्रेशन का लिया, और दोनों के स्कोर अलग-अलग आ रहे हैं, मतलब डाइवर्जेंट VALIDITY है, सेम स्कोर नहीं आ रहे हैं, एनर्जी लेवल का अलग दिख रहा है और एग्रेशन का अलग दिख रहा है, आपस में कोई लेना देना नहीं है, डाइवर्जेंट VALIDITY है। मतलब हमने सेम मेथड यूज़ करा लेकिन दो अलग-अलग चीज़ें करी, जिससे हमें ये डिस्क्रिमिनेशन करने को मिल गई कि हाँ दोनों चीज़ें अलग है। अब जैसे कोई पर्सन बहुत शाई है, आपने उसका शाइनेस का टेस्ट, अ, कंडक्ट किया, फिर आपने उसका इंट्रोवर्जन का किया, क्योंकि आप ये सोच रहे हो कि भाई हो सकता है शाइनेस और इंट्रोवर्जन एक जैसे ही हो, पर आपको ये पता चला कि ये शाई तो है पर ये इतना इंट्रोवर्ट नहीं है, तो उससे आपको डिस्क्रिमिनेट VALIDITY आपके टेस्ट में प्रूव हो गई कि भाई शाइनेस का स्कोर हाई हो सकता है पर ज़रूरी नहीं है कि वो उसमें इंट्रोवर्ट भी हो। ऐसे ही कोई बहुत एक्सट्रोवर्ट पर्सन है, आपने उसका एक्सट्रोवर्जन का टेस्ट लिया, फिर आपने उसकी लीडरशिप एबिलिटी का टेस्ट लिया और दोनों के स्कोर बिल्कुल कोरिलेट नहीं कर रहे थे, तो दैट प्रूव्स कि भाई लीडरशिप अलग टाइप का स्किल है और एक्सट्रोवर्जन अलग टाइप का ट्रेट है, ये दोनों एक जैसे हों ज़रूरी नहीं है। तो extent to which operationalization is not correlated with other operationalization, मतलब कि हमने जो दो अलग-अलग, अ, कंस्ट्रक्ट मेजर किए एक ही तरीके से दोनों के स्कोर रिलेट नहीं कर रहे थे, इसका मतलब ये प्रूव हो गया कि हमारे टेस्ट में डिस्क्रिमिनेंट VALIDITY है। लेकिन अगर सेम स्कोर आते हैं तो फिर कहीं ना कहीं गड़बड़ है, क्योंकि दोनों चीज़ें सेम नहीं है, एनर्जी और एग्रेशन सेम नहीं है, एक्स्ट्रावर्जन लीडरशिप सेम नहीं है, तो स्कोर सेम नहीं आने चाहिए, अलग-अलग ही आनी चाहिए, तभी डिस्क्रिमिनेंट VALIDITY मानी जाती है।
तो ये तो हो गई कंस्ट्रक्ट VALIDITY के दो टाइप्स। अब लास्ट में फेस VALIDITY है, ये सबसे वीकेस्ट VALIDITY मानी जाती है। इसका इतना ज़्यादा इस पर भरोसा नहीं करा जा सकता, क्योंकि ये खाली वो VALIDITY है जो कहते हैं देखने में कैसा लग रहा है, व्हाट अपीयर्स टू मेजर। आपके टेस्ट में जो क्वेश्चन है देखने में क्या लग रहा है कि वो वैलिड है या नहीं है। ऊपर ऊपर से नज़र मार लिया आपने क्वेश्चन पेपर पे और हाँ देख के बोला हाँ ठीक है देखने में तो सिलेबस में ही है, देखने में तो ऐसा लग रहा है कि सिलेबस का ही आया है, बाहर से कुछ नहीं आया। तो whatever it appears to be measuring, अगर दिखने में खाली आपको ठीक लग रहा है तो उसको फेस VALIDITY बोलते हैं। ये बहुत वीकेस्ट फॉर्म ऑफ है, इसमें हम इतना ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं कि उसको मेजर करके देखें, बस ऊपर ऊपर से देख लेते हैं। तो वीकेस्ट फॉर्म ऑफ VALIDITY है। तो ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ VALIDITY थी। और एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट आपको याद रखनी है, किसी भी टेस्ट में रिलायबिलिटी होने का मतलब ये नहीं है कि वो वैलिड हो, लेकिन VALIDITY होने से ये बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि वो टेस्ट रिलायबल भी हो। तो VALIDITY ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तब रिलायबिलिटी जो है वो होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो ये ख़त्म हो गया यहाँ टॉपिक। बाकी आगे आप ये सेल्फ असेसमेंट क्वेश्चंस करके देखिए अगर आपको समझ आ गया हो तो, अदरवाइज़ आप और चीज़ें पूछ सकते हैं कमेंट्स में। I hope you like the video, please share, subscribe my channel and thanks for watching.